आज हम दिखाने वाले हैं कोलर का न्यू मॉडल का एक इनवॉल टैंक आया है, जो कंसील सिस्टम बोलते हैं। तो ये कंसील सिस्टम है न्यू मॉडल का। तो ये दोनों टाइप का आता है, मैकेनिकल और न्यूमेटिक दोनों टाइप का आता है। तो ये आपका मैंने इंस्टॉल कर दिया इसको। तो इसको जस्ट इंस्टॉल करके देख रहे हैं। तो इसको ऊपर में इंस्टॉल कर दिया, वॉल का ऊपर में। इसका, इसको सेंटर करके सब बना दिया लाइन। और ये सेंटर बनाने का बाद इसको फिटिंग कर दिया वॉल में। अब स्क्रू देके फिटिंग किया है, इसका ऊपर में ब्रिक वॉल बनेगा। तो ये जो सेंटर होगा, ये तो सभी लोग जानते हैं कि 135 mm होगा। और इसका पाइप जो रहते हैं काटने का ज़रूरत नहीं होता है। और ये फिक्सिंग करने के लिए ये आपका नीचे दो स्क्रू रहते और ऊपर में ये लेफ़्ट राइट में दोनों स्क्रू रहते। तो दोनों चारों स्क्रू देके मैंने इसको फिक्स कर दिया वॉल में। अब इसका ऊपर में आपका लेज वॉल बनेगा। तो इससे पहले हम इसको कनेक्शन कर देंगे। ये आपका साइड इनलेट है। इससे पहले जो था वो चारों तरफ़ में था, लेकिन इसका सिर्फ़ साइड इनलेट है। और ये पाइप जो है, ये न्यूमेटिक टैंक है ये। इसका जो फेस प्लेट रहेगा, ये ईयर में फ्लाश होता है और ये है टैबलेट कंटेनर, जो हार्पिक का जो टैबलेट होता है तो ये डिब्बा में आप कंटेनर में डाल सकते हैं हार्पिक का टैबलेट। तो ये जो पाइप दिख रहा है और इसको सेटिंग करने के लिए मैंने सेटिंग करने का टाइम पे इसका ऊपर हेड इसका लेवल देखने के लिए स्पिरिट लेवल दे दिए, क्योंकि ये टेढ़ा ना हो जाए। तो ये टाली देखने लगाने के बाद ये बहुत ख़राब लगता है, टेढ़ा हो जाता है। तो टाइलिंग में आपका मेज़रमेंट सही नहीं आता है, फेस प्लेट टेढ़ा लगता है। तो मैंने स्पिरिट लेवल दे दिया। स्पिरिट लेवल देने के बाद इसका लेवल मैंने अच्छी तरह से देख लिया। और एक चीज़ देख लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा कि इसका आउटलेट पाइप जो होता है ये काटिंग करने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप बहुत छोटा कर दीजिएगा तो क्या होगा, सीट कवर जाके फेस प्लेट में टकराएगा। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको पाइप पाइप काटना। सबसे बेस्ट तरीका है कि इसका जो पाइप रहते हैं, आउटलेट पाइप, बेंड पाइप, तो वो नहीं काटने का बहुत अच्छा है कि ये पूरा पाइप रहेगा तो एकदम सही होगा। तो इसको तो मैंने फिक्स कर दिए। अभी इसका लाइन जोड़ना है, सिर्फ इसका लाइन जोड़ के इसको छोड़ देंगे तो ये आपका इसके बाद ब्रिक वॉल बनेगा। तो मैंने कंसील सिस्टम को फिटिंग कर दिया, स्पिरिट लेवल दे के इसका लेवल भी देख लिए। तो ये जो पहले जो टैंक था कूलर का, सभी बंद हो गया, डिसकंटिन्यू हो गया और ये आया है न्यू मॉडल का टैंक।
तो इसका मैंने इसका मास्क जो स्क्वायर मास्क है, ये चौका जो बॉक्स है इसको स्क्वायर मास्क बोलते हैं। तो स्क्वायर मास्क में मैंने फिक्स कर दिए स्क्रू देके। और इसका मिनिमम मैक्सिमम ये है आपका मिनिमम, और ये सामने की तरफ जितना है ये मैक्सिमम, इतना आप कंसील कर सकते हैं। तो मैंने इसको इंस्टॉल कर दिया। उसका सामने का जो कवर है स्क्रू देके मैंने कवर कर दिया क्योंकि इसका अंदर में कुछ कचरा ना घुसे। कचरा घुसने से क्या होगा, ये जब पानी चालू करेंगे तो डब्ल्यू सी जाके जाम हो जाएगा। तो इसका कवर लगाना है, जस्ट ये कवर लगा हुआ रहेगा, जितना टाली निकलेगा या पत्थर निकलेगा उसके बाद इसको कटिंग करके, सेम कटिंग करके टाइल्स का लेवल पे, उसके बाद इसका फेस प्लेट फिक्स होगा। तो ये न्यू मॉडल का टैंक मैंने देखे दिखा दिया भाई। तो थैंक यू.